दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं विद्या संबल योजना। तो दोस्तों विद्या संबल योजना के तहत तीन जिलों का अपडेट है, अजमेर, जयपुर, जैसलमेर, एक और जिला मैंने इसमें शामिल किया है। तो दोस्तों इन तीन चार ज़िलों के जो आवेदन है वो शुरू हो गए हैं और इसमें कितने पद हैं, कैसे आप लोगों को फॉर्म भरना है, क्या योग्यता है, आवेदन की डेट्स क्या हैं, वो सारी चीज़ें बताने वाले हैं। तो कंप्लीट वीडियो ज़रूर देखिए और अन्य ज़िलों का अपडेट पाने के लिए या इन सभी ज़िलों की विज्ञप्ति को देखने के लिए टेलीग्राम पर अवश्य फॉलो करें। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आइए दोस्तों बताते हैं एक एक करके आपको इन तीन चार ज़िलों की विद्या संबल योजना के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए, कार्यालय प्राचार्य नोडल राजकीय महाविद्यालय बस्सी। तो दोस्तों ये सारी की सारी जो अपडेट्स है कॉलेज लेक्चरर के लिए है, ठीक है। स्कूलों का भी आपके आगे वीडियो में बताएंगे किस तरीके से क्या करना है। तो यहाँ पर देखिए गवर्नमेंट को जो कॉलेज बस्सी जयपुर में है उसके तहत विद्या संबल योजना में वैकेंसी निकल चुकी है और 16 अगस्त तक आप लोग इसमें फॉर्म भेज सकते हो शाम पाँच बजे तक, ठीक है। और ये देखिए यहाँ पर आवेदन जो है राजकीय महाविद्यालय बस्सी जयपुर और राजकीय कन्या विद्यालय बांसखो जयपुर। तो इसमें जो है बस्सी में फिजिक्स का, बॉटनी, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायोलॉजी, व्यावसायिक प्रशासन, E F M, A B S T, भूगोल, इन सब का एक एक पद निकाला गया है सहायक आचार्य के रूप में। इसी तरीके से जो बांसखो जयपुर राजकीय कन्या महाविद्यालय, इसमें हिंदी, अंग्रेजी, इतिहास, भूगोल, लोक प्रशासन, अर्थशास्त्र, राजनीति विज्ञान, इनमें एक एक पद है, सभी में एक एक पद है। 16 तारीख तक आप लोग इसका आवेदन कर सकते हो। आवेदन मैंने टेलीग्राम चैनल पर डाल रखा है, तीन पेज का होगा। एक तो फॉर्म है, उसके साथ दो एफिडेविट्स हैं, वो आप लोगों को बनवा करके सारे के सारे डॉक्यूमेंट जो हैं अटैच करने होंगे, ठीक है। दूसरा यहाँ पर दोस्तों अपडेट है केकड़ी अजमेर का है। यहाँ पर देखिए कारा, कार्यालय प्राचार्य राजकीय महाविद्यालय केकड़ी, और इसमें भी देखिए विद्या संबल योजना के तहत भर्ती निकाली गई है कॉलेज में। और इसके जो आवेदन हैं आप लोग भेज सकते हैं व्यक्तिगत या डाक द्वारा 20 अगस्त तक। जो राजकीय महाविद्यालय केकड़ी के आवेदन 20 अगस्त तक शाम तीन बजे आप लोग भेज, शाम तीन बजे तक इसमें भेज सकते हैं। इसके लिए जो कॉलेज शिक्षा के जो फॉर्म है दोस्तों, जो कॉलेज लेक्चर के, उसके लिए न्यूनतम जो आपकी उम्र है वो 21 वर्ष होनी चाहिए, ठीक है। और ये आप लोगों को जो फॉर्म है अगर केकड़ी का चाहें तो इस तरीके से S T E dot Rajasthan dot G O V dot in slash college, ठीक है। इस तरीके से आप लोगों को आवेदन पत्र सब लगभग सबका एक ही है, ठीक है। सभी कॉलेजों में, सभी स्कूलों में वो आवेदन काम में लिया जा सकता है, ठीक है। और यहाँ पर राजकीय महाविद्यालय केकड़ी अजमेर, तो इसमें भूगोल, अर्थशास्त्र, लेखा व व्यावसायिक सांख्यिकी, व्यावसायिक प्रशासन, भौतिक शास्त्र, गणित, अंग्रेजी साहित्य, हिंदी साहित्य, वनस्पति शास्त्र, रसायन शास्त्र और प्राणी शास्त्र, इन सबका एक एक सीट है। इस इसके अलावा राजकीय महाविद्यालय सावर अजमेर, तो इसमें भी दोस्तों भूगोल की एक है, इतिहास, राजनीति, अंग्रेजी साहित्य, हिंदी साहित्य, इनकी भी सीटें हैं। इसी तरीके से राजकीय महाविद्यालय टाटोटी अजमेर, इसमें एक साथ तीन कॉलेज का भर्ती है दोस्तों। तो इसमें देख सकते हो आप लोग संस्कृत का एक, हिंदी साहित्य, अंग्रेजी साहित्य, इतिहास, राजनीति विज्ञान, भूगोल, अर्थशास्त्र, इन सब में एक एक, ठीक है, गेस्ट फैकल्टी पर ये भर्ती निकाली जा रही है। तो इसके जो फॉर्म है केकड़ी के बीस तारीख तक भरे जा सकते हैं, शाम तीन बजे तक। इसी तरीके से दोस्तों श्री गोविंद सिंह गुर्जर महाविद्यालय नसीराबाद, ये भी अजमेर का ही है, ठीक है। तो इसके फॉर्म भी आप लोग पच्चीस आठ तक, ठीक है, पच्चीस अगस्त तक भर करके भेज सकते हैं व्यक्तिगत या डाक द्वारा। और किन को भेजना है, नोडल महाविद्यालय श्री गोविंद सिंह गुर्जर राजकीय महाविद्यालय नसीराबाद, इस एड्रेस पर आप लोगों को भेजना होगा, ठीक है। तो इसमें भी देखिए दो कॉलेज शामिल किए इन्होंने, राजकीय महाविद्यालय भिनाय जहाँ पे अंग्रेजी, राजनीति, संस्कृत और भूगोल की एक एक सीटें हैं। उसी तरीके से राजकीय कन्या महाविद्यालय नसीराबाद, तो इसमें हिंदी साहित्य का एक है, अंग्रेजी का एक है, राजनीति का एक है, भूगोल का एक है, संस्कृत, इतिहास और गृह विज्ञान, इनके भी एक एक जो सहायक आचार्य हैं, कॉलेज लेक्चर हैं, वो इनको चाहिए, ठीक है। अब अगला है दोस्तों, ये देखिए कॉलेजों में विद्या संबल के आवेदन तेरह तक, ये जैसलमेर का है। मिश्रीलाल सावल राजकीय महिला महाविद्यालय तथा नवीन महाविद्यालय रामगढ़ के लिए तेरह अगस्त तक आप लोग आवेदन कर सकते हो। तो देखिए कॉलेज प्राचार्य डॉक्टर अशोक तंवर के अनुसार महाविद्यालय में विज्ञान विषय में रसायन विज्ञान, गणित, वाणिज्य में बीएसटी, व्यावसायिक प्रकाशन प्रशासन, कला संकाय में गृह विज्ञान, लोक प्रशासन और अंग्रेजी विषय में योग्य अभ्यर्थी, ठीक है, इनके लिए आप लोग आवेदन कर सकते हो ये। इसके अलावा इन इनके आवेदन की जो डेट है तेरह अगस्त तक शाम पाँच बजे तक है। नवीन जो महाविद्यालय रामगढ़ है जैसलमेर का, उसमें देखिए हिंदी, राजनीति, इतिहास, समाजशास्त्र, अंग्रेजी, दर्शन शास्त्र और लोक प्रशासन, इसमें भी तेरह अगस्त तक आवेदन किया जा सकता है। जैसलमेर के दो कॉलेज में ये सहायक आचार्य की भर्ती है तेरह तारीख तक। ये देखिए दोस्तों जयपुर का देखिए राजकीय कन्या महाविद्यालय जयपुर, इसमें भी देखिए सोलह अगस्त तक फॉर्म भेज सकते हैं विद्या संबल के तहत। इसमें जो पदनाम है वो देखिए, जो पद हैं वाणिज्य संख्या A B S T F M, ये तीन सब्जेक्ट हो गए तो तीन पद। कला संकाय ये तीन सब्जेक्ट हो गए, इतिहास, अर्थशास्त्र, समाजशास्त्र तीन पद। इसी तरीके से यहाँ पर आप लोग देखें विज्ञान संकाय में भौतिक का हो गया, रसायन का, प्राणीशास्त्र, वनस्पति और गणित, तो पाँच सब्जेक्ट हैं, पाँच हो गए। ये चाहिए किसको? राजकीय महाविद्यालय कन्या महाविद्यालय किशनपोल जयपुर। अब इसी में दोस्तों दूसरा और महाविद्यालय है विद्याधर नगर में राजकीय कन्या महाविद्यालय, इसमें आर्ट्स के अभ्यर्थी चाहिए, हिंदी, अंग्रेजी, राजनीति, इतिहास, लोक प्रशासन और भूगोल और अर्थशास्त्र के सात पद हैं, तो सात इसमें राजकीय कन्या महाविद्यालय विद्यानगर जयपुर में। इसी तरीके से यहाँ पर देखिए गणगौरी बाजार में जो राजकीय गवर्नमेंट कॉलेज है महिलाओं के लिए, उसमें देखिए कला संकाय के सात पद हैं और विज्ञान संकाय के पाँच पद हैं, ठीक है। प्रत्येक विषय में एक एक पद यहाँ पे रिक्त है, ठीक है। तो इसके आवेदन आप लोग सोलह तारीख तक भेज सकते हैं। कार्यालय प्राचार्य राजकीय कन्या महाविद्यालय यहाँ पर भेजना है, ये एड्रेस यहाँ पे दिया गया है। इसी तरीके से दोस्तों अगला देखते हैं, देखिए ये श्रीमती पाना देवी मोरोजीवाला राजकीय कन्या महाविद्यालय कोटपूतली, ठीक है, यह हमारे पास का ही कॉलेज है, बानसूर के पास का कोटपूतली। तो यहाँ पर भी दोस्तों एक गर्ल्स कॉलेज है, इसमें भी चाहिए। देखिए इतिहास, भूगोल, समाजशास्त्र, एक एक पद, तीन पद ये हो गए। ये इसके अलावा दोस्तों इन्होंने राजनीति विज्ञान में एक व्याख्याता सौ वित्त पोषी कक्षा के अध्ययन हेतु, तो ठीक है, ये यहाँ पर तीन चार पद ये हो गए यूजीसी के मापदंड अनुसार। और ये यहाँ पर इन्होंने मानदेय के बारे में बताया है। और बीस आठ तक आप लोग ग्यारह बजे तक प्रस्तुत कर सकते हैं, सॉरी अट्ठारह तारीख तक फॉर्म भेज सकते हैं। और बीस आठ दो हज़ार बाईस को प्रातः ग्यारह बजे अपने मूल प्रमाण पत्रों के साथ सत्यापन हेतु इस महाविद्यालय उपस्थित हों। तो ये कोटपूतली का जो फॉर्म है अट्ठारह तारीख तक भेजा जा सकता है शाम पाँच बजे तक। और बीस तारीख को इन्होंने कहा है कि आप अपने मूल जो प्रमाण पत्र हैं, डॉक्यूमेंट हैं, जो अगर आपने फॉर्म अप्लाई किया है इस कॉलेज के लिए, तो आप लोग इसमें भेज सकते हैं। एक और दोस्तों सवाई माधोपुर का शामिल किया है, ये देखिए कैप्टन रिपुदमन सिंह राजकीय महाविद्यालय सवाई माधोपुर, तो इसमें बारह तारीख तक फार्म भेजा जा सकता है, ठीक है, गेस्ट फैकल्टी के रूप में। इसमें ये, ये कॉलेज शामिल किए गए हैं, ठीक है। इसमें A B S T, F M, business administration, कृषि पौध व्याधि की सस्य विज्ञान, ये मेनली एग्रीकल्चर के सब्जेक्ट हैं, A B S T, F M in business administration को छोड़ के। इसके अलावा राजकीय महाविद्यालय चौथ का बरवाड़ा सवाई माधोपुर, इसमें हिंदी, अंग्रेजी, भूगोल, लोक प्रशासन, समाजशास्त्र, अर्थशास्त्र, इतिहास, ये सब्जेक्ट के टीचर्स चाहिए। राजकीय महाविद्यालय मित्रपुरा सवाई माधोपुर, इसमें भी हिंदी, अंग्रेजी, भूगोल, राजनीति, गृह विज्ञान, संस्कृत और इतिहास, ये सब्जेक्ट इसमें हैं जिनके लिए इनको व्याख्याता चाहिए। इसके अलावा दोस्तों विराटनगर जयपुर जो है राजकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय विराटनगर जयपुर, इसमें भी एक एक पोस्ट निकाली गई हैं, केमिस्ट्री से, बॉटनी से, जूलॉजी से, फिजिक्स से, मैथ्स से, व्यावसायिक प्रशासन से, ए बी एस टी से, ई एफ एम से, भूगोल से। ठीक है, ये एक एक पद इसमें सारे के सारे यहाँ पर रिक्त बताए गए हैं। और इसका जो फार्म है बीस आठ तक भेज सकते हो। अब दोस्तों जो ये कॉलेज लेक्चरर की भर्ती है, इसके लिए मेनली आपको ये पास योग्यता क्या होनी चाहिए। देखिए सबसे पहली बात तो यहाँ पर स्नातक, अधिस्नातक, यानी कि स्नातक पीजी तो आप होंगे ही होंगे, इसके साथ क्या होना चाहिए, एम फिल हो, पीएचडी हो, नेट हो, स्लैट हो, जेआरएफ हो, तो आप आवेदन इसमें कर सकते हो। ठीक है, तो कॉलेज लेक्चरर के लिए न्यूनतम योग्यता पीजी के साथ नेट, स्लैट, एम फिल ये होना चाहिए। पीएचडी है तो बहुत अच्छी बात है, सेट पास है तो भी अच्छी बात है, लेकिन इन्होंने क्या किया है, इसके लिए अलग-अलग अंक निर्धारित किए हैं। मान लीजिए आप नेट भी पास हैं, आपका जेआरएफ सहित नेट पास हैं, या सिर्फ ओनली नेट पास हैं, या ओनली सेट पास हैं, तो इन्होंने इनके क्या है कि अंक रखे हैं। जो सिलेक्शन करेंगे तो उसमें इन्होंने इनके अंक रख दिए। अगर आपका कहीं शोध प्रकाशन हो चुका है, पीएचडी अगर आप कर रहे हैं तो उसके लिए भी है। अगर आपको कहीं से पुरस्कार मिला है तो उसके लिए भी इन्होंने अंक निर्धारित कर रखे हैं। तो ये जो अंक है वो देखे जाएंगे सारे के सारे। परसेंटेज का भी इसमें इन्होंने सीन रखा है, ग्रेजुएशन की परसेंटेज का भी वेटेज दे रहे हैं, पीजी का भी वेटेज दे रहे हैं, एमफिल लग रहे हैं तो उसका भी वेटेज दिया जा रहा है। तो इसी आधार पर इसमें चयन किया जाएगा। तो जो भी अभ्यर्थी, जो भी साथी यहाँ पर नेट पास आउट हैं वो भी अप्लाई कर सकते हैं, और जिनके पास नेट के अलावा और भी क्वालिफिकेशंस रखते हैं तो वो भी अप्लाई कर सकते हैं। अच्छी नौकरी है वैसे कॉलेज शिक्षा के लिए, आप लोग लगा सकते हैं। धन्यवाद। सारे के सारे ऑफलाइन फॉर्म हैं, आप लोग डेट का ज़रूर ध्यान रखें। ये सारे के सारे सात आठ जो भी फॉर्म थे या आपको टेलीग्राम पर मिल जाएंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का, और भर दीजिए फॉर्म। धन्यवाद आप सभी का। जय हिंद दोस्तों, जय भारत।